Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
सभी समण संघ को अपना concept देने का कष्ट करें।
धन्यवाद गिरीश भारती जी। हम concept की बात करते हैं प्रतिदिन। Concept with the people saman sangha का केवल दो शब्दों में पूर्ण होता है, जोड़ें और जुड़ें। जो साथी जुड़ चुके हैं वो जोड़ने का कार्य कर रहे हैं, लेकिन ये कार्य कब हमारी समझ में आया, कैसे समझ में आया, क्यों समझ में आया, क्यों आवश्यकता पड़ी, कुछ प्रश्न थे जिनके विषय में हम लोगों को अवगत होना आवश्यक है। बाबा साहब ने पूरे जीवन संघर्ष करके और उनकी चिंता में केवल और केवल समाज था, समाज के दुर्दशा थी, उसको दूर करने के लिए जो एक हमें ग्रंथ दिया, भारत का संविधान, उस भारत के संविधान में जो भी अधिकार हमें दिए, वो अधिकार हम में से जिस जिसको मिले उस उसने आगे बढ़ करके बोलना शुरू किया, पढ़ना लिखना शुरू किया, शक्तियां हासिल करनी शुरू की। जैसे जैसे जिस जिसको जिस प्रकार की शक्ति मिली, उसके बाद वास्तविक एनालिसिस हुआ कि उनके चरित्र में, उनके व्यवहार में क्या-क्या परिवर्तन देखे गए। वो सभी अंबेडकरवादी जो बाबा साहब का गुणगान करते हैं, उन्होंने बाबा साहब के ग्रंथ से बाबा साहब की दी गई शक्तियों का उपयोग करके, उनका लाभ लेकर के, उनके अर्थ जैसे उन्हें ठीक लगे वैसे निकालने शुरू कर दिए। जिस प्रकार से बाबा साहब ने कहा शिक्षित बनो, व्यक्ति शिक्षित हुए, शिक्षा प्राप्त की, संविधान में निहित रिजर्वेशन का फायदा लिया, नौकरी हासिल की और परिवार को आगे बढ़ाने के लिए पूरी ताकत से लग गए। जो वास्तविक शिक्षा बाबा साहब ने एक इमेजिनेशन में थी, उसको शायद हम भूल गए।
दूसरा आदेश हम कहते हैं बाबा साहब का, संगठित करो। हमने उसमें पूरी ताकत लगाई और हमने ताकत जोड़ने में नहीं लगाई बल्कि संगठन बनाने में लगाई। बाबा साहब ने अपने पूरे जीवन के प्रयास से हम सबकी दुर्दशा को देख करके, जो हम फैले पड़े थे, बटे पड़े थे, उनको इकट्ठा करके, जिनको हम 6743 जातियों में बताते हैं, उनको इकट्ठा करके S C, S T, OBC में निहित किया। निहित ही नहीं किया बल्कि उनके अधिकारों को रिजर्व कर दिया। जैसे जैसे हमारे लोग पढ़े, उन्होंने संगठन बनाने शुरू किए। संगठन किस काम के लिए बनाए? संगठित करने के लिए। अब संगठन किस व्यवस्था पर बनाए? उस व्यवस्था पर जिस व्यवस्था का बाबा साहब ने विरोध किया था, उस व्यवस्था का अंत किया था, उस व्यवस्था पर आधारित संगठन बनाए जिसमें कुछ पदाधिकारी होते हैं, अध्यक्ष होते हैं, मंत्री होते हैं, कोषाध्यक्ष होते हैं और बाकी सब आम सदस्य होते हैं, प्रजा होती है। इनको ये भी कह सकते हैं कि ये जो संगठन थे वो मनुस्मृति व्यवस्था पर आधारित थे। और यहां से भी बात नहीं बनी। जब संगठन संगठित करने के लिए बनाए गए तो दिखने में आया कि जो संगठन बनाने वाले लोग थे उनकी अपनी महत्वाकांक्षाएं अगर एक संगठन से पूरी नहीं हुई तो उन्होंने दो बनाए, फिर चार बनाए, फिर आठ बनाए, सोलह बनाए, बत्तीस बनाए। इस बनाने की प्रक्रिया में देखा गया कि पिछले सत्तर सालों में हमारे अंबेडकरवादी लोगों ने समाज को जोड़ने के लिए, बाबा साहब के दूसरे जो आदेश था उसको पूरा करने के लिए उनतीस लाख संगठन बना डाले, जिसमें बताया जाता है चार लाख संगठन काम करते हैं। तब बहुत सारे हम जैसे लोगों ने समझ में आया कि जो कुछ हम देख रहे हैं, जहां हम खड़े हैं, जहां हम सहयोग कर रहे हैं निरंतर, क्या ये ठीक कर रहे हैं? क्योंकि 6743 जातियों को जोड़ने के लिए उनतीस लाख संगठन में हमने अपने आप को बांटा, तब समझ में आया कि हम शायद जोड़ने का काम नहीं कर रहे थे बल्कि तोड़ने का काम कर रहे थे।
तब बहुत सारे साथियों ने ये देखा कि अब अगर ऐसा हुआ है तो इसका, क्योंकि गलती हमने की है, उन संगठनों को हमने बनाया था, हम जिम्मेदार थे पूर्णतया, हमने उसमें सहयोग किए थे, हमने उसमें एनर्जी लगाई थी, हमने जो बाबा साहब का आदेश गलत तरह से मान, गलत तरीके से मानते हुए पे बैक टू सोसाइटी उनको पैसा दिया था, तो इसलिए वो जिंदा थे, बने। तो हमने जिनको बाबा साहब ने संविधान की प्रस्तावना में बोला वी द पीपल, हमें होश आया, हम उस नींद से जागे और इस नींद से जागने के बाद हमने ये तय किया कि जो गलतियां हमने की थी, जो कुछ लोगों के विवेकहीन होने के कारण हम उनके साथ हर तरह से लग गए थे, अब हम ऐसा नहीं करेंगे। वी द पीपल ने तब यह तय किया, 5 मई 2021 को प्रथम वर्चुअल मीटिंग लगी और ये भारत ही नहीं बल्कि अब्रॉड तक एक इतिहास बन चुका है कि 5 मई 2021 से आज तक लगातार ये मीटिंग्स चल रही हैं। फिर गलती सुधारने के लिए वी द पीपल ने कहा, हम लोगों ने कहा कि हमें गलती हमने की है, हम सुधारेंगे उसको। कैसे सुधारेंगे? हम इकट्ठा होंगे, क्योंकि हमारे पास केवल और केवल जो बाबा साहब ने हमें इकट्ठा किया था, जो तथागत बुद्ध ने हमें रास्ते बताए थे, जो हमें एक संघ दिया था, उस संघ को तथागत बुद्ध ने और तथागत बुद्ध से पहले भी हमने देखा है, पढ़ा है, लेकिन हम भूल गए थे। बाबा साहब ने उसको पूरी तरह से संविधान में निहित किया, उसको भी हम नहीं जान पाए। लेकिन अब यह तय किया गया कि हमें अपने आप को इकट्ठा करना है, जोड़ना है, बगैर जुड़े बात नहीं बनेगी, क्योंकि हमने अपने आप को तोड़ने के लिए इतने सारे प्रयास किए हैं, इतना सारा पैसा इस देश में लगाया है कि जो व्यवस्था बाबा साहब ने दी थी उसके बाद में हमारे बीच में जो भी महापुरुष आए उसमें एक नाम विशेष तौर से हम सभी साथी लेते हैं, मान्यवर Kanshiram साहब का। उन्होंने पूरा जीवन लगाया और उन्होंने जो सामाजिक परिवर्तन की लड़ाई को एक समय पर ला करके राजनीतिक परिवर्तन में बदल दिया, और तब हमारे जितने भी मिशनरी साथी थे वो सारे के सारे साथी उस सामाजिक व्यवस्था के बजाय उस राजनीतिक व्यवस्था में अपने आप को पेटेंट कर लिया।
तब से लगातार हमारे बीच में जो सामाजिक व्यवस्था थी जिसको हम बदलने के लिए प्रयास कर रहे थे संगठनों के माध्यम से, जिससे हमें आज की तारीख में जो परिणाम ला सकते थे संगठन वो ला चुके, अब उनसे परिणाम कहीं आते नहीं दिख रहे हैं। तब बहुत सारे साथियों ने कई वर्ष से सभी संगठनों से अनुनय विनय किया कि भाई आप लोग एक साथ इकट्ठा हो जाइए, आप कोई रास्ता बताइए। अब जो बाबा साहब के दिए गए अधिकार थे वो सब जा चुके हैं, अब हमारी जो पीढ़ी आने वाली है या हम हैं वो इस देश में सुरक्षित नहीं है, तो कोई ऐसा रास्ता बताइए, आप इकट्ठा हो जाइए। ये कई साल के प्रयास के बाद जब लगातार कहा गया इकट्ठा हो जाइए, इकट्ठा हो जाइए, लेकिन उन्होंने कभी मना नहीं किया इकट्ठा नहीं होंगे, हमेशा कहा इकट्ठा होइए, अच्छी बात है, लेकिन कभी इकट्ठा नहीं हुए। तब जब हम लोगों ने इकट्ठा होना शुरू किया तो हमारे बीच में बहुत सारी नेचुरल चीजें आनी शुरू हुई। हम सबको नहीं पता था कि क्या-क्या नियम बनेंगे, क्या-क्या रास्ते आएंगे, क्या-क्या अवरोध आएंगे। बस एक जुनून था कि इकट्ठा होना है, बस एक concept था हमें इकट्ठा होना है। अगर हम इकट्ठा हो जाते हैं तो हम अपने अधिकारों को बचा सकते हैं, हम इस देश में जो बाबा साहब ने हमें दिया था उसको अपनी पीढ़ी को दे सकते हैं, स्वयं को सुरक्षित कर सकते हैं। इस जुनून के साथ जब चलना शुरू किया हमने तो कई सारे ऐसे परिवर्तन दिखने को मिले जो हमने नहीं सोचे थे। जिस जिस प्रकार के साथी थे वो स्वतः ही जुड़ते चले गए और जुड़े नहीं अपितु जुड़ने के साथ साथ वो जो उनको कार्य अच्छा लगा उस कार्य को लेते चले गए और उस कार्य को अपनाते चले गए, उस कार्य को करते चले गए। और उस कार्य को करने के तरीके क्या हुए, इस नेचुरल प्रोसेस में, इस समण संघ की व्यवस्था में हम सभी लोग प्रत्येक सोमवार को वो लोग जो अपने आप को कार्यकर्ता कहते हैं, जो कहते हैं कि हम इसमें कार्य करने को तैयार हैं, अपना जीवन लगाने को तैयार हैं, क्योंकि हमारा सब कुछ चला गया है, हमें अपनी पीढ़ी के लिए, उनके भविष्य को सुरक्षित करने के लिए अपने आप को न्योछावर कर चुके हैं, वो सारे साथी इस we the people में से जो जूम मीटिंग होती है, इन्हीं साथियों में से निकलते हैं, आगे आते हैं और उनको नाम दिया जाता है स्पोक्स।
स्पोक्स पहला और आखिरी प्रमोशन है समण संघ में, वीदा पीपल में। हर वो साथी जो ये कहते हैं कि हमें वीदा पीपल का concept समझ में आ गया, जोड़ना हमने काम मान लिया, क्योंकि भारत में प्रथम बार जोड़ने को काम माना गया है। इससे पहले बगैर प्लान के हम लोग किसी ने जोड़ा नहीं। इस क्रम में कोई भी साथी जो पोर्टल पर या हाउस में सोमवार में जहां हम चर्चा करते हैं काम की, कितना काम हुआ, कैसे हुआ, वो स्पोक के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, उसका नाम प्रपोज कर दिया जाता है और वो उसमें अपना प्रतिभा करना शुरू कर देता है। केवल ये कहना है किसी भी साथी को कि मुझे वीदा पीपल का concept समझ में आ चुका है और मैं इसमें काम करने को तैयार हूं। इसमें कोई फॉर्म नहीं भरना, कोई इसमें एग्जाम नहीं देना, कोई बहुत भारी काम नहीं है। सिर्फ आप एक बार कहेंगे कि मुझे वीदा पीपल का concept समझ में आ गया है, समण संघ के रूप में मुझे जुड़ना है और मैं इसमें काम करने को तैयार हूं, तो उन्हें तुरंत स्पोक्स के रूप में प्रपोज किया जाता है। और तो वो सारे साथी प्रत्येक सोमवार को ये जिस तरह से संघ बैठता है, संघ लगता है, उसमें प्रस्ताव आते हैं, लोग उस पर डिस्कशन करते हैं, जो प्रस्ताव अच्छे होते हैं, जो साथी काम करना चाहते हैं, वो आगे आते हैं और कार्य करना प्रारंभ कर देते हैं। जिस प्रकार से हमारे प्रारंभ में विशिष्ट जो सेवा देने वाले साथी थे वो जुड़े, जैसे सारे डॉक्टर्स जुड़े। अब तो 26 दिसंबर 2021 को यूपी लखनऊ में अंतरराष्ट्रीय समण चिकित्सक संघ, जो समण संघ का एक घटक है चिकित्सक संघ, वो बनकर तैयार हो गया है। और उन्होंने तय किया कि हमें वीदा पीपल को किस तरह से चिकित्सा सुविधा देनी है। और तब से निरंतर हमारा अंतर्राष्ट्रीय समण चिकित्सक संघ प्लानिंग भी करता है, काम भी करता है और प्रत्येक बुधवार को जूम ऐप पर ओपीडी लगाते हैं हमारे सभी चिकित्सक साथी, और बिल्कुल निःशुल्क सभी साथियों को जो चिकित्सीय सुविधा है, जो सलाह है, उसको देते हैं। ये काम जितना होता है वो हम बात करते हैं सोमवार को प्रत्येक मंडे में, जहां पर स्पोक आम कार्यकर्ता जो वीदा पीपल में कार्य करने के लिए तैयार हो जाते हैं स्वयं से, वो सारे साथी वहां डिस्कस करते हैं।
आठ बजे की मीटिंग में हम रोजाना यहाँ concept पे बात करते हैं और हम साढ़े आठ माह से ये साथियों से बात करने के बाद में प्रश्न छोड़ते हैं कि अगर किसी साथी को इस concept में कहीं कुछ ऐसा लगता है कि जो नहीं होना चाहिए, या ये concept गलत लगता है, या जुड़ना कोई गलत कार्य है, तो आप इससे अच्छा concept बताइए, उसे रखिए, और अगर वो अच्छा concept होगा तो इस concept को, वी द पीपल के concept को तुरंत बंद कर दिया जाएगा और उस concept पे काम करना शुरू कर दिया जाएगा, क्योंकि हमें अपना काम करना है। अब आज तक हम अपनी जिम्मेदारियों से भागे हैं, हमने अपनी जिम्मेदारियों को सौ पचास, दो सौ, पांच सौ, हजार रुपए देके घर में टाल लिया है, क्योंकि हमसे कोई पूछने वाला नहीं था पे बैक टू सोसाइटी आपने की कितनी, करोगे कैसे। जैसे हमें अच्छा लगा वैसे हमने पे बैक टू सोसाइटी की। लेकिन अब हमारा जो तथागत बुद्ध और उनके समय से पहले का समण संघ था वो मिल गया है, उसमें हम लोग आते हैं, बैठते हैं और अब हमसे प्रश्न होते हैं। हर वो आदमी जो कहता है मैं काम करता हूं, उनसे प्रश्न होते हैं, कितना काम किया, कैसे काम किया, कौन से काम के प्रश्न होते हैं, स्पोक्स कितने प्रपोज किए, क्योंकि हम एक ही काम कर रहे हैं, जोड़ो और जुड़ो। तो हमारा एक ही प्रश्न रहता है सभी स्पोक्स से कि आपने कितने स्पोक्स बना दिए। तो सभी साथी अपने अपने स्पोक्स की संख्या देते हैं, उनको जुड़ने के लिए अनुरोध करते हैं। और ऐसा ही नहीं, उनमें से अगर कोई भी स्पोक्स इनएक्टिव होते हैं, नहीं आते हैं, तो फिर उनको पुनः एक्टिव करने के लिए पुनः प्रयास करते हैं। और ये क्रम निरंतर चलता है, सभी साथी ऐसा करते हैं, क्योंकि वी द पीपल का एक ही मानना है कि भारत में अगर वी द पीपल समण संघ इकट्ठा हो जाता है तो संविधान की सारी शक्तियां वी द पीपल के लिए काम करेंगी, जो बाबा साहब की कल्पना थी। जैसा बाबा साहब ने कहा था कि इस संविधान को चलाने वाले लोग अगर अच्छे होंगे तो ये संविधान बहुत अच्छा सिद्ध होगा, और इस संविधान को चलाने वाले लोग अच्छे नहीं होंगे तो कितना ही भी अच्छा ये संघ है, वो संघ संविधान अच्छा सिद्ध नहीं होगा। और बाबा साहब की आशंकाएं ऐसी जैसी थी वही आज सामने आई, क्योंकि इस संविधान को चलाने के लिए हमारे बीच में से जितने साथी गए, वो गए तो जो प्रतिनिधित्व है उसको पूरा करने के लिए, लेकिन वहाँ पर कौन सी व्यवस्था में काम किया? जिस व्यवस्था से हमें लड़ना था, जिस व्यवस्था को सत्तर साल में हम अपने अंदर पैदा कर चुके। हमने अपने अंदर इतने सारे विकार पैदा कर दिए हैं कि हमने एक दूसरी व्यवस्था, पैरेलल व्यवस्था अपने आप के बीच में, अपने ही लोगों के बीच में तैयार कर दी और हमने इतनी बड़ी खाई पैदा कर दी एक आम आदमी के बीच में और एक उन लोगों के बीच में जिन लोगों को अधिकार मिले और अधिकार लेने के बाद उनके पास कुछ सुख साधन समृद्धि प्राप्त हुई। तब यह देखा गया कि अब ऐसे काम नहीं बनेगा, अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया अब हम ऐसा करेंगे, वी द पीपल, आम आदमी, हम ऐसा करेंगे और हम ऐसा कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं कि हम जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं, रोज जोड़ते हैं। जोड़ने के लिए कोई पैसा कभी नहीं लिया जाता, कभी नहीं लिया जाएगा, क्योंकि अभी तक हमें यह बताया गया था जोड़ने के लिए पैसे की आवश्यकता होती है। आप पैसा दीजिए आपको जोड़ा जाएगा, लेकिन समण संघ कहता है इसमें पैसे की आवश्यकता नहीं है, ना आम आदमी से पैसा लिया जाएगा कभी भी और ना पैसा आज तक लिया गया है। फिर प्रश्न आता है भी अगर पैसा नहीं लिया जाता तो आपके खर्चे कैसे चलते हैं? खर्चे होते ही नहीं है। जो मिनिमाइज खर्च है, जो अवश्यंभावी खर्च है, उसको वो लोग वहन करते हैं जो स्वेच्छा से स्पोक्स बने हुए हैं और वहाँ भी स्वेच्छा जताते हैं स्वयं आकर के। अगर मीटिंग में 100, 200, 500 रुपए खर्च हो रहे हैं तो अपने आप ये कहते हैं कि हम ये पैसा खर्च करेंगे और ये एश्योर करते हैं बाकी साथियों को कि इसको हम किसी को बताएँगे नहीं हमने कोई पैसा खर्च किया है, क्योंकि वो अपनी जिज्ञासा, अपनी, अपना जो मन होता है उस, उससे, और उनको लगता है पे बैक टू सोसाइटी जोड़ना एक काम है, इसमें अगर कुछ खर्च करना है तो उनको खुद ही खर्च करना होता है और वो भी बहुत माइन्योर सा एक अमाउंट होता है, धन होता है। इसके अलावा जब भी साथी हमारे फिजिकल मीटिंग की है उसमें हम लोग अपना खाना अपने साथ लेके आते हैं, अपने लिए भी लाते हैं, उन साथियों के लिए भी लाते हैं जो हमारे साथी किसी जल्दी में दूर दराज से आते हैं और नहीं ला पाते हैं ना। इस में जब मीटिंग करते हैं तो एक हमने देखा गया था अब तक की प्रैक्टिस में सत्तर सालों में हमें मंच की आवश्यकता पड़ने लगी थी। हम अपने ही बीच के कुछ लोगों को मंच पे बिठाते थे, उनको माला डालते थे, उनका स्वागत करते थे और दो दो तीन तीन घंटे उनका भाषण सुनते थे। तो वी द पीपल समण संघ की कोई भी मीटिंग में किसी भी प्रकार का मंच नहीं होता। जब मंच नहीं होता तो किसी का स्वागत होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम सब बराबर हैं।
उसमें सभी बराबर होने के बाद जिसको जो बात अच्छी लगती है वो बात कहता है। कुछ लोग प्रश्न पूछते हैं, कुछ लोग आंसर देते हैं, और काम एक ही होता है, हम जुड़ेंगे और जुड़ेंगे और जोड़ेंगे। इस काम को निरंतर होते हुए आज हमारी संख्या एक वीक से ज्यादा हो गया, जो 300 प्लस चल रही है, जिसको अभी तक 400 प्लस होना चाहिए था, जो 31 मार्च तक 1000 प्लस स्पोक्स की हम लोगों ने तय किया है, स्पोक्स बनाएंगे, और कम से कम 1000 से ज्यादा लोग, क्योंकि इसकी पोर्टल की जितनी भी क्षमता है उतने लोग यहां पर जुड़ेंगे। तो इस प्रकार से हमने देखा कि इस काम में कहीं पैसे की आवश्यकता नहीं है। हाँ, बस आवश्यकता किस चीज की है? हमारी ईमानदारी की आवश्यकता है। हमारे अंदर जो concept pay back to society वो वास्तव में है भी हमारे अंदर नहीं है, इसकी आवश्यकता है। हमने जो बाबा साहब को पढ़ा है उसको जितना समझे हैं, अगर उसको सही समझा है तो उसकी आवश्यकता है। जिस जिस साथी ने गलत समझा है वो यहां नहीं रुक पाए, वो आए, उन्होंने देखा भाला, उन्हें लगा यहां कुछ चीज हाथ नहीं लगेगी, वो यहां से निर-, निराश्रय होकर के यहां से वापस चले गए और पुनः प्रयास किया वापस आने का, और पुनः प्रयास कर रहे हैं वापस आने का, क्योंकि ये अंतिम विकल्प हमारे सामने है। इस विकल्प पर हमने आज अगर काम नहीं किया तो हमारे पास कल को ये कहने के लिए मौका नहीं रहेगा कि हमें मौका नहीं मिला। हमारे जितने भी साथी हैं, किसी भी एज के, किसी भी उम्र के साथी हैं, जो हमारे बीच में निरंतर जुड़ रहे हैं, जिन्होंने लगातार इस concept को समझा है, उन्होंने अपनी पूरी शक्ति को लगाना प्रारंभ कर दिया है। और इस शक्ति को लगाने के क्रम में हम जो परिवर्तन देख रहे हैं कि वीदा पीपल में, समण संघ में हम केवल अकेले नहीं जुड़ते, बल्कि परिवार सहित जुड़ते हैं। सबसे पहले हमें अपने परिवार को जोड़ना है, अपनी पत्नी को जोड़ना है, अपने भाई को जोड़ना है, अपने मित्र को जोड़ना है, क्योंकि अगर हम इनको नहीं जोड़ सकते तो हम किसी को नहीं जोड़ सकते। अभी एक किस्सा एक मिनट का मैं बता देता हूं, मैं नाम नहीं ले रहा किस शहर का है। वहां पर बहुत सारे साथी संगठन चलाते हैं। उन्होंने एक छोटा सा बौद्ध विहार बनाया। उस बुद्ध विहार के एक कोने में एक छोटा सा मंदिर बना हुआ था। तो उन्होंने एक गेट लगाना चाहा उस बुद्ध विहार में।
और उस गेट लगाने का विरोध उनके घर में जो आस पड़ोस की महिलाएँ थी उन्होंने ही किया, जिनके पति जिनके पति अंबेडकरवादी थे, जो संगठन चलाते थे, उन्हीं के ही जो पत्नियाँ थी, उन्होंने इस बात का विरोध किया कि हम इसमें गेट नहीं लगने देंगे, हमारे मंदिर का रास्ता बंद हो जाएगा। ये सत्तर साल का विकास है, ये सभी लोगों को पता है, लेकिन उसके विकल्प नहीं मिल रहे थे लोगों को। आज विकल्प मिला है, इसमें हमें जितनी जल्दी जुड़ना है उतनी जल्दी हम जीत सकते हैं। जैसे जैसे हम जुड़ेंगे वैसे वैसे जीत सकते हैं। इसमें पूरी शक्ति हमें लगानी है और जहां जहां जो शक्ति लगा रहे हैं उन साथियों को निरंतर रूप से हम इस पोर्टल पर उनके नाम भी लेते हैं, उनसे पूछते भी हैं। अभी जिस प्रकार से हमने देखा है, बिजनौर की मीटिंग, वर्चुअल मीटिंग हुई, जो बिजनौर समण संघ के साथी थे, उन्होंने बहुत कम समय में अपने सारे साथियों को जोड़ करके एक फिजिकल मीटिंग रखी, लेकिन वो नहीं हो पाई तो वो वर्चुअल मीटिंग करनी पड़ी, जिसमें सौ से ज्यादा साथी वहाँ से जुड़े। इसी प्रकार से और दूसरे प्रदेशों में भी जो मीटिंग्स रोजाना हो रही हैं, जो साथी जुड़ रहे हैं, जिस तरह की खबरें अब आ रही हैं, जिस तरह से लोगों का प्रपोजल आ रहा है, उससे अब लग रहा है कि वास्तव में जो बाबा साहब का मिशन था पे बैक टू सोसाइटी, उस चीज को हम समझने में सफल हो पा रहे हैं। और उसमें कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई नियम, कोई आवश्यकता कहीं हमें दिखाई देती है तो हम संघ के रूप में बैठते हैं, वहाँ चर्चा करते हैं और उस नियम को निकालते हैं, उस नियम पे चलने के लिए प्रेरित होते हैं, क्योंकि यहाँ कोई भी किसी को आदेश या निर्देश नहीं देता। इसमें स्वतः ही व्यक्ति की पहचान होती रहती है। जो जितना काम ज्यादा कर रहा है वो उतना ही आगे दिखता रहता है। और यहाँ केवल और केवल काम करने के आधार पर व्यक्ति की पहचान है, क्योंकि समण संघ ये मानता है जो आज इसको शुरू करने वाले थे वो कल नींव की ईंट की तरह इसके बीच में नीचे चले जाएँगे। लेकिन एक व्यवस्था है, ये व्यवस्था जो बदलनी चाहिए थी बाबा साहब के मिशन के बाद, संविधान लागू होने के बाद, उस व्यवस्था को परिवर्तन में हम एक अपना छोटा सा जो रोल है, जो प्रतिभाग करके, जो हम अपना रोल निभा करके जो हमें मिला है उसको चले जाएँगे। हमें जाने से पहले ये इस बात का खेद नहीं होगा कि बाबा साहब ने हमें दिया था और हमने पे बैक टू सोसाइटी या बाबा साहब के मिशन पे चलने का काम नहीं कर पाए।
हमें कम से कम ये अनुभूति रहेगी, क्योंकि जिस प्रकार से अब हम 24 घंटे इस काम में लगते हैं, हमें ये अनुभूति रहती है कि हम जो हमारे हिस्से का काम है, जो हो सकता है उसको हम कर रहे हैं और सभी साथी कर रहे हैं, और सभी साथी इसको जब तक नहीं करेंगे, पूरी शक्ति से नहीं करेंगे, पूरे मल्टीप्लीकेशन से नहीं करेंगे, तब तक इसके परिणाम कहीं से भी नहीं दिखेंगे। क्योंकि अभी हमें इस संघ में केवल हमें अपने लोगों से लड़ना पड़ रहा है। एक समय पर आकर के हो सकता है किसी से नहीं लड़ना पड़े, लेकिन हमारी जो लड़ाई है, हमारा जो विरोध है, हमारा जो क्रिटिसिज्म है, हमारी जो आलोचना है, वो हमारे व्यवहार से जितनी जल्दी खत्म हो जाएगी, जितनी जल्दी हम व्यक्ति को छोड़ देंगे, जितनी जल्दी व्यक्ति की चर्चा करना बंद कर देंगे, उतनी जल्दी हम इस संघ को स्थापित कर सकते हैं। और इस संघ में अपना योगदान, जो हमारा योगदान है, जो वास्तव में हमें देना चाहिए, जिसको मैं स्पेशली सामूहिक सामाजिक उत्तरदायित्व बोलता हूं अपने जीवन में, और ये तय होता है संघ में आकर के, बगैर संघ के हमारा कहीं भी सामूहिक सामाजिक उत्तरदायित्व तय नहीं हो सकता। उद्दंडात्मक प्रवृत्ति की तरह हमने स्वयं अकेले आगे बढ़ के सिर्फ और सिर्फ हमें जैसा लगा, हमें जैसा अच्छा लगा, वैसा हम अर्थ निकालते चले गए और उस प्रकार से सहयोग करते चले गए पूरे जीवन भर। लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा, हमें अपनी बात को संघ में रखना पड़ेगा। अगर संघ उस बात को मानेगा तब हमारी बात मानी जाएगी, फिर वो बात हमारी नहीं रहेगी बल्कि संघ की बात हो जाएगी और वो पूरे संघ पर लागू होगी। और अगर हमारी कोई बात नहीं मानी जाती है तो फिर वो बात हमें किसी भी प्रकार से ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि संघ ने हमारी बात नहीं मानी और हम संघ से ऊपर हो गए। जिस जिस साथी ने ऐसा सोचने की कोशिश की, जिस जिस साथी ने वीदा पीपल में समण संघ में समण संघ के मालिकों को खोजने की कोशिश की है, क्योंकि वो व्यक्ति आज हमारे बीच में या तो है नहीं, क्योंकि इसके मालिकों को खोजने के लिए हमें इतना अंदर तक जाना पड़ेगा, इतनी गहराई में जाना पड़ेगा कि हम वहां से वापस नहीं आ सकते। ये समण संघ हमें कोई हमारा ईजाद किया हुआ नहीं है, कोई हमारे साथियों ने किसी ने इसका निर्माण नहीं किया है, बल्कि हमें विरासत में मिला है। हमारे पूर्वजों ने इसमें प्रैक्टिस की है, हमारे पूर्वजों ने हमारी जिंदगी को संवारा है, उन्होंने हमें जो कुछ दिए थे हमने उसी को झाड़ फूंक करके निकाला है, उसी को हम अपने जीवन में लागू कर रहे हैं। और हम इसको अगर लागू करने में सफल रहे, ईमानदारी से लागू करते रहे, तो शायद हम अपने हिस्से का काम कर जाएंगे। तो आज समण संघ की, वीदा पीपल की जिद है हम सभी की, पूरी तरह से ईमानदारी से हम जुड़ेंगे, जीतेंगे, जहां जहां जुड़ेंगे वहां वहां जीतेंगे, जैसे जैसे जुड़ेंगे वैसे वैसे जीतेंगे, जितना जल्दी जुड़ेंगे उतना जल्दी जीतेंगे।
जुड़ने के लिए केवल और केवल हर स्पोक के पास एक फार्मूला है वन प्लस टेन, एक साथी मिनिमम दस साथियों को प्रपोज करे, अपने उन दस साथियों के साथ फिर दस साथी उनके साथ लगाए और इस जुड़ने के कारवां में जितनी जल्दी हो सकते हैं अपनी भागीदारी को सुनिश्चित कर लें और आगे आकर के कोई साथी कहने वाला नहीं है आप कौन काम करेगा, आप स्वयं आगे आए, स्वयं बताएं कि क्या काम करना चाहते हैं और स्वयं काम करना शुरू कर दें। किसी की भी आप इंतजार ना करें कि कोई इसमें मालिक है, कोई इसमें सीनियर है, कोई जूनियर है, सब साथी बराबर हैं, अपना प्रतिभा करें और इस जोड़ने जुड़ने क्रम में निरंतर लग जाएं। सभी साथियों को नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.